तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 6 अगस्त 2020 गुरुवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रह नक्षत्रों के प्रभाव के कारण आज 12 में से 7 राशि वालों को अपने कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता के योग बनेंगे और आर्थिक लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज भाद्रपद मास कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि है, गुरुवार का दिन है और आज दिन की शुरुआत शतभिषा नक्षत्र से होगी और आज कुंभ राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिलती रहे। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद मिलेगा और घर पर अतिथि आने की संभावना अधिक रहेगी, जिससे घर का माहौल खुशनुमा रहेगा। आज दाम्पत्य जीवन में सुख और सामंजस्य बना रहेगा और जीवन साथी के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे और घर परिवारजनों का सहयोग आपको समय के अनुसार मिलता रहेगा। आज का दिन आपको लाभ प्राप्ति के लिए काफ़ी अच्छा दिन है। आज आपको कोई बड़ा ऑफर मिल सकता है जिससे आर्थिक पक्ष आपका मजबूत रहेगा। तो आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन उत्तम है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक 5 है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री राधा कृष्ण जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके मिश्री का भोग अर्पण करें और तुलसी पत्र चढ़ावें और भगवान श्री राधा कृष्ण जी के इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। ओम क्लीं कृष्णाय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज व्यापार व्यवसाय से जुड़े नए सुअवसर आपको प्राप्त हो सकेंगे। इस राशि के जो आर्ट के स्टूडेंट हैं उनको आज पूरा पूरा सहयोग टीचर्स का मिल पाएगा और कुछ दिनों से किसी विषय विशेष में आ रही समस्याएं आपकी वह दूर हो जाएगी। आज प्रातःकाल वर्कआउट शुरू करने से आप चुस्त दुरुस्त बने रहेंगे, स्वास्थ्य आपका बेहतर रहेगा।
समाज में किसी प्रकार का सहयोग प्रदान करेंगे तो आज आपको मान सम्मान व यश की प्राप्ति होगी, आपकी लोकप्रियता इससे बढ़ेगी। कार्यस्थल पर आपका कामकाज बहुत ही शानदार रहेगा, जिससे आपको अच्छी सफलता मिलती रहेगी। तो आज आर्थिक पक्ष आपका बेहतर है और स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन सामान्य है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का आटे का दीपक जलावें। भगवान लक्ष्मी नारायण जी की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, पीली मिठाई का भोग अर्पण करें और बैठ करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको कोई खुशखबरी मिल सकती है, जिससे मन पूरे दिन आपका प्रसन्न व संतुष्ट रहेगा। आपको आगे बढ़ने के कई अवसर प्राप्त हो सकेंगे। इस राशि के जो लोग फ्रीलांसर हैं, उनकी आय में बढ़ोतरी हो सकेगी। आपको पहले की गई मेहनत का फल आज आपको अच्छे से मिल पाएगा। व्यापार व्यवसाय के सिलसिले में की गई यात्रा काफ़ी फायदेमंद रहेगी। आज यात्रा से आपको लाभ की प्राप्ति होगी। अगर इस राशि के जो लोग बुक्स आदि की शॉप आदि करते हैं, उन लोगों को विशेष लाभ के योग बनेंगे। किसी भी व्यापार व्यवसाय से आप जुड़े हैं तो आज आपको विशेष मुनाफा मिलने के योग रहेंगे। तो आज आपका आर्थिक पक्ष काफ़ी अच्छा है और स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन थोड़ा सा सामान्य रहेगा, इसलिए स्वास्थ्य पर थोड़ा सा नियंत्रण रखें और खास खान खान पान पर ध्यान रखें, तो इससे आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात पीपल के वृक्ष के पास शुद्ध घी का दीपक जला करके कच्चा दूध पीपल वृक्ष के पास चढ़ावें, चने की दाल अर्पण करें और देवगुरु बृहस्पति के इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। ओम बृहस्पतये नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन आपके लिए मिला जुला परिणाम देने वाला होगा। कारोबार संबंधी यात्राओं के योग बनेंगे। आपके काम की गति में बढ़ोतरी होगी, जिससे कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी। जीवन साथी के साथ आपके रिश्ते और बेहतर होंगे, मधुर रहेंगे। आप उनकी पसंद का कोई उपहार देना चाहते हैं तो आज का दिन बेहतर है। मित्रों के साथ अच्छा समय आपका व्यतीत होगा। मित्रों से किसी प्रकार की आपको मदद मिल पाएगी। आपको अपने सामान का आज विशेष करके ध्यान रखने की आवश्यकता रहेगी। यदि आप यात्रा करते हैं तो यात्रा के दौरान सतर्क आप रहें तो बेहतर होगा। इससे आज दिन आपका उत्तम रहेगा। तो आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन काफ़ी अच्छा है और आर्थिक दृष्टि से भी दिन बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका क्रीम कलर है। क्रीम कलर का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री राधा कृष्ण जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके राधा कृष्ण जी को पीली मिठाई का भोग अर्पण करें, मिश्री का भोग अर्पण करें, तुलसी पत्र चढ़ा करके कर्पूर से आरती उतारें और बैठ करके भगवान राधा कृष्ण जी के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि जीवन साथी की मदद से रुका हुआ कोई काम आपका संपन्न हो जाएगा। किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह आपके लिए काफ़ी फायदेमंद आज रहेगी। मित्रों के साथ किसी बात को लेकर थोड़ी सी बहस हो सकती है, इसलिए वाणी व्यवहार में विनम्रता बरतें। और इस राशि के टीचर्स के लिए दिन काफ़ी अनुकूल रहेगा। आपको सोचे हुए कार्यों में सफलता मिल जाएगी। आप पूरे दिन खुद को ऊर्जा और आत्मविश्वास से भरा हुआ महसूस करेंगे, जिससे कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त करेंगे। और आज कोई आपकी समस्या होगी तो उस समस्या का निराकरण हो जाएगा। तो आज आर्थिक पक्ष आपका सामान्य है और स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन उत्तम है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका नींबू पीला रंग है। तो इस रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात केले के वृक्ष के पास गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके गंध पुष्प अक्षत से पूजन करें, पीला वस्त्र अर्पण करें, चने की दाल अर्पण करें और बैठ करके अपने इष्ट देवता का नाम अथवा विष्णु भगवान का नाम यथाशक्ति उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आप कोई जरूरी काम निपटाने में सफल रहेंगे, लेकिन आपको कोशिश आज करना चाहिए। आर्थिक पक्ष आपका मजबूत रहेगा, जिससे धन से जुड़ी चिंताएं आपकी दूर हो जाएगी। आपके रुके हुए धन की प्राप्ति के योग बनेंगे। आपको कार्य क्षमता के बल आगे बढ़ने के कई अवसर प्राप्त आज हो सकेंगे। इस राशि के इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर्स के लिए दिन काफ़ी अनुकूल व फायदेमंद रहने वाला है। दाम्पत्य जीवन में खुशियां आपके रहेगी और ऑनलाइन कुछ नया सीखने की कोशिश करना चाहते हैं तो आज का दिन आपके लिए सफलतादायक रहेगा। तो आज आर्थिक पक्ष आपका काफ़ी मजबूत है और स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन सामान्य रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक एक है।
शुभ रंग आपका क्रीम कलर है। क्रीम कलर का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके लक्ष्मी नारायण जी को पीले फल और पीली मिठाई का भोग अर्पण करें। तुलसी पत्र चढ़ा करके बैठ करके विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें अथवा विष्णु जी के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज मित्रों से आपको विशेष सहायता मिल पाएगी, जिससे आपके रुके हुए कार्य अधूरे कार्य पूरे हो जाएंगे। आपकी सेहत में उतार चढ़ाव यथावत बना रहेगा। आपको किसी भी अनजान व्यक्ति पर विश्वास करने से आज बचना चाहिए। आज जरूरतमंद लोगों की मदद करने को आपको तैयार भी रहना चाहिए। इस राशि के जो छात्र फैशन डिजाइन का कोर्स आदि करते हैं, उन्हें कुछ नया सीखने को मिलेगा। दाम्पत्य संबंधों में आपके मधुरता आज बनी रहेगी और बच्चे किसी सामान के लिए जिद ज़्यादा कर सकते हैं, उनकी जिद को पूरा करना आज आपके लिए बेहतर होगा। तो आज आर्थिक पक्ष आपका सामान्य है और स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन आपका उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका हल्का गुलाबी रंग है। तो इस रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर के पूजा स्थल पर गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके, केसर का तिलक लगा करके अपने इष्ट देवता का यथाशक्ति नाम उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि व्यापार व्यवसाय में योजनाबद्ध तरीके से काम करेंगे तो आप सफल रहेंगे। घर परिवार का वातावरण शांतिदायक आज रहेगा और ऑनलाइन व्यापार कर रहे लोगों को मुनाफा होने के विशेष योग बन रहे हैं। यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो उच्च अधिकारी आपसे संतुष्ट रहेंगे। आपको करियर को और बेहतर बनाने का अवसर प्राप्त हो सकेगा। आपका सकारात्मक रवैया लोगों को अपनी ओर आकर्षित करेगा। घर का माहौल आपके लिए खुशनुमा रहेगा और विद्यार्थी वर्ग के लिए दिन काफी अनुकूल रहने वाला है। दाम्पत्य रिश्तों में आज आपके मधुरता बनी रहेगी, आपके रिश्ते आज मजबूत रहेंगे। तो आज आर्थिक पक्ष आपका बेहतर है और स्वास्थ्य की दृष्टि से भी दिन उत्तम है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है।
प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दिया जला करके लक्ष्मी नारायण भगवान की प्रतिमा को कच्चे दूध में केसर व हल्दी मिला करके स्नान करावें। फिर शुद्ध जल से स्नान करवा करके पीले वस्त्र अर्पण करें, पीले मिठाई का भोग अर्पण करें, पंचमेवा का भोग लगावें, तुलसी पत्र चढ़ा करके भगवान के इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें, ओम नमो नारायणाय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपका खुशनुमा व्यवहार घर में रौनक का माहौल बना देगा। आज आपका सकारात्मक रवैया लोगों को अपनी ओर आकर्षित करेगा और इस राशि के नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन काफी अनुकूल रहने वाला है। उन्हें काम से जुड़ी कोई खुशखबरी मिल पाएगी। सही योजना के तहत आप अपने करियर में बदलाव लाने में काफी सफल रहेंगे। अपने करियर में कोई नयापन आप ला सकते हैं। आप कार्य क्षेत्र में चुनौतियों का सामना करने में सक्षम आज रहेंगे। जीवन साथी के साथ रिश्तों में मिठास व मजबूती रहेगी। सामाजिक स्तर पर आप लोगों की मदद के लिए आगे आएंगे, जिससे आपको मान प्रतिष्ठा व यश की प्राप्ति होगी और मीडिया के क्षेत्र से जुड़े लोगों को अच्छे अवसरों की प्राप्ति हो सकेगी। तो आज आर्थिक पक्ष आपका बेहतर है और स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन आपका सामान्य रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर के पूजा स्थल पर गाय के शुद्ध घी का दिया जला करके विष्णु भगवान के निमित्त पंचमेवा का भोग अर्पण करें और बैठ करके भगवान के इस महामंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें, ओम अच्युताय नमः। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको आर्थिक रूप से अपने सगे संबंधियों से, से मदद मिल पाएगी। करियर में आपको अपने गुरु का सहयोग प्राप्त होगा, इसलिए गुरु का आशीर्वाद लेकर किसी काम की शुरुआत करेंगे तो आप सफल रहेंगे। आप, आपको अपनी सेहत को बेहतर बनाए रखने के लिए आज आपको योग ध्यान का सहारा लेना चाहिए। अपनी नकारात्मक सोच को आप थोड़ा सा दूर करके कार्य व्यवहार करेंगे तो आप सफल रहेंगे। आप परिवार वालों के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। लेन देन के मामलों में आज आपको विशेष रूप से सावधानी बरतने की आवश्यकता रहेगी। आपका पैसा कहीं फंस सकता है, आर्थिक नुकसान आपको हो सकता है, इसलिए आज विशेष सतर्क आप रहेंगे तो बेहतर रहेगा। वैसे आर्थिक पक्ष आपका सामान्य है और स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है।
शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर के पूजा स्थल ईशान कोण में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान बालकृष्ण जी की प्रतिमा को केसर मिले हुए कच्चे दूध से स्नान करावें, फिर शुद्ध जल से स्नान करवा करके अच्छे से श्रृंगार करें, लाल पुष्प उन्हें अर्पण करें और मिश्री का भोग अर्पण करें, एक तुलसी पत्र अवश्य चढ़ावें और बैठ करके भगवान गोपाल कृष्ण जी के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपका दिन आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। अपनी काबिलियत के दम पर सभी काम आप सरलतापूर्वक पूरा कर लेंगे। दाम्पत्य जीवन में आपसी सामंजस्य बेहतर रहेगा। आज दाम्पत्य जीवन में सामंजस्य बना रहने से कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त कर लेंगे। आज आपका स्वास्थ्य भी उत्तम रहेगा। नए लोगों से मुलाकात आपके भविष्य के लिए फायदेमंद रहेगी। आप में आत्मविश्वास की अधिकता रहेगी और यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो उच्च अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे और आपके विचारों को महत्व दिया जाएगा। अविवाहित लोगों को विवाह प्रस्ताव मिलने के योग बनेंगे। आपकी रुचि सामाजिक कार्य की तरफ ज़्यादा होगी, जो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद है। और विद्यार्थी वर्ग किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो आज सफल रहेंगे। तो आज आर्थिक पक्ष आपका उत्तम है और स्वास्थ्य की दृष्टि से भी दिन आपके लिए ठीक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात पीपल के वृक्ष के पास शुद्ध घी का दीपक जला करके पीपल के वृक्ष के तनों में कच्चा दूध अर्पण करें और हल्दी चंदन से पूजन करें और चने की दाल एक पीले वस्त्र में रख करके अर्पण करें, पीली मिठाई अर्पण करें, यथाशक्ति परिक्रमा करें और देवगुरु बृहस्पति के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन आपके लिए मिला जुला परिणाम देने वाला है। आपको किसी मामले में बड़ा निर्णय आज लेना पड़ सकता है, साथ ही आप इसमें सफल भी आज रहेंगे और कारोबारियों को कोई बड़ा फायदा होने के योग आज बनते हैं। आपकी समझदारी आपको हर प्रकार की मुसीबतों से मुसीबतों से दूर करेगी।
आपके रुके हुए पैसे वापस मिलने के योग हैं या रुका हुआ कोई काम आपका संपन्न हो सकता है। और यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो कार्य क्षेत्र में कोई नई जिम्मेदारी आपको मिल सकती है, जिसको निभाने में आप काफ़ी सफल रहेंगे। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय व्यतीत होगा और जीवन साथी के साथ अपनी भावनाओं को आपको शेयर करना चाहिए, जिससे आपके संबंधों में मधुरता बने रहेगी। तो आज आय के नए नए स्रोत भी आपको प्राप्त होते रहेंगे, जिससे कि आर्थिक पक्ष आपका मजबूत रहेगा। तो स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन आज आपका सामान्य रहने वाला है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि अपने घर के पूजा स्थल के पास गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान गोपाल कृष्ण जी को चंदन का तिलक लगावे और स्वयं भी चंदन व केसर का तिलक लगावे और अपने इष्ट देवता का यथाशक्ति अधिक से अधिक संख्या में नाम उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।